नमस्कार, गोड इविनिंग, E.T. World Leaders Forum के इस कारकम में आना कई पुराने चेहरे नजर आ रहे हैं, तो यह अपने आप में एक खुशी के बात है, मुझे मिस्वास है कि यहाँ भारत के ब्राइट फूचर को लेकर बहतरीन समवाद हुए होंगे, और यह समवाद तब हुए है, जब भारत को लेकर पूरा विश्वा, एक विश्वास से भरा हुआ है, फ्रेंड्स, भारत आज एक अलग ही सक्सेस स्टोरी लिख रहा है, भारत में हमने रिफॉर्म का असर अपनी एकोनामी की परफॉर्मस में देखा है, यहां तक कि भारत ने कई बार प्रिडिक्शन से भी और अपने पियर से भी बेटर परफॉर्म किया है, जैसे पिछले दस सालों में ग्लोबल एकोनामी थर्टी फाइव परसेंट बड़ी है, लेकिन इनी दस सालों में हमारी एकोनामी करीब करीब 90 परसेंट बड़ी है, यह वो सस्टेन ग्रोथ है, जो हमने हासिल किये हैं, यह वो सस्टेन ग्रोथ है, जिसका हम वादा करते हैं, और यह वो सस्टेन ग्रोथ है, जो आगे भी जारी रहेगा, फ्रेंच बीते वर्षों में भारतियों के जीवन में हम बड़ा बड़लाउं लाने में सफल हुए हैं, हमारी सरकार ने भारत के करोडों करोड नागरीकों के जीवन को छुआ है, देश के नागरीकों को गुड गवर्णन्स देना यह हमारा संकल्प है, रिफार्म, पर्फार्म, ट्रांस्फार्म, यह हमारा मंत्र रहा है, और देश के लोग भी हमारे इस सेवा भाव को देख रहे हैं, देश के लोग बीते दस वर्षों में देश की उपलब्धियों को देख रहे हैं, इसलिए आज भारत के लोग एक नए विश्वास से भी भरे हुए हैं, विश्वास खुद पर, विश्वास देश की प्रगति पर, विश्वास नीतियों पर, विश्वास निर्णयों पर, और विश्वास नियत पर भी हैं, आप दुनिया के दूसरे देशों के स्थीतियां देखिए, इस साल दुनिया के कई बड़े देशों में वोटिंग हुई हैं, इलेक्शन हुई हैं, ज्यादा तर जगवाँ पर लोगों ने, चेंज के लिए वोट किये हैं, कई देशों में सरकारों को मुश्किलें आई हैं, लेकिन भारत के नागरिकों ने, इस ट्रेंड के इस एकदम उल्टा जनादेश दिया, भारत के वोटर्स ने, साट साल बाद, किसी सरकार की हैट्रिक लगवाई हैं, भारत के एश्पिरेशनल यूथ ने, और भारत के महलाओं ने, कंटिन्यूटी के लिए वोट किया है, पोलिटिकल स्टैबिलिटी, और एकनामिक ग्रोथ के लिए वोट किया है, और इसके लिए, मैं देश के लोगों का जितना आभार प्रगट करूँ, वो कम ही है, साथियों, आज भारत की प्रगती, ग्लोबल हेड्लाइन्स का हिस्सा बन दई है, आख्ड़ों का अपना महत्व होता ही है, लेकिन ये देखना भी उतना ही जरूरी है, कि आखिर कर कितने लोगों का जीवन बदल रहा है, इसी में भारत के भविश्का राज छिपा है, बीते एक दसक में पचीज करोड लोग गरीबी से बहार आये हैं, और ये लोग सिर्फ गरीबी से बहार आये हैं, इतना ही नहीं है, उन्होंने एक नियो मिडल क्लास का निर्माण किया है, ये स्पीड और स्केल हिस्टोरिक है, दुनिया की किसी भी डेमोक्रिटिक सुसाइटिम है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, ये भारत में इसलिए हुआ, क्योंकि हमने गरीबों के प्रती, गरीबों में भी एस्पिरेशन तो थी ही, फाइटिंग स्पिरिट को हमसे भी ज़्यादा होती है, लेकिन उनके रास्ते में बहुत सी बाधाएं भी थी, जैसे उनके पास बैंक एकाउंट नहीं थे, बेसिक सुभीदा ही नहीं थे, और ऐसी स्थित्यों में हमने गरीबों को एमपावर करने का रास्ता चुना, हमने उनके रास्ते से बाधाएं हटाई और हम कंदे से कंधा मिला करके उनके साथ खड़े हुए, और देखिए, कितना कुछ बदल गया, जिन लोगों के पास दसकों तक बैंक एकाउंट नहीं थे, वो आज अपने एकाउंट से डिजिटल ट्रांजेक्शन कर रहे हैं। जिन के लिए बैंकों के दरवाजे बन थे, उन्हें आज बिना गारंटी बैंक लोन्स मिल रहे हैं। वो आज एंट्रेपेर्णर बन रहे हैं। जो लोग दुनिया में हो रहे बढ़लावों से अंजान थे। आज उनके पास डिवाइज भी हैं, कनेक्टिविटी भी हैं। और वो बेटर इंफॉर्म सिटीजन है। जो गरीबी के संगर से बाहर निकल रहे हैं। उनके भीतर तरक्की की भूख है। वो अपने बच्चों को एक सुनारा बविश्ट देना चाहते हैं। उनकी एस्पिरेशन्स नए इंफ्रास्टर का निर्मान कर रही है। उनकी क्रिविटिविटी इनोवेशन का रास्ता बना रही है। उनकी स्किल से इंडिस्ट्री का रुख बन रहा है। और उनकी नीड से मार्केट की दिशा बन रही है। उनकी इंकम ग्रोथ मार्केट में डिमांड को बढ़ावा दे रही है भारत का ये नियो मिडल क्लास देश की प्रगती की सबसे बड़ी शक्ति शाबीत हो रहा है सात्यों जब चुनाव के नतीज आये थे तो मैंने कहा था कि थर्ट टम में हमारी सरकार तीन गुना तेजी से काम करेगी मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ इरादे अब और मजबूत है और हर देश वासी की तरह सरकार भी पूरी तरह से आशा और विश्वात से भरी हुई है अभी थर्ट टम की सरकार बने सो दिन भी पूरे नहीं हुई है हम फिजिकल इंफ्रासेक्टर को आधुनिक बनाने में जूटे हैं हम सोशल इंफ्रासेक्टर का विस्तार कर रहे हैं हम रिफोंस में भी निरंतर आगे बढ़ रहे हैं बीते तीन महिनों में हमने गरीबों के लिए किसानों नवजवानों महिलाओं के लिए एक के बाद एक बड़े फैसले लिए हैं हमने गरीबों के लिए तीन करोड नए घरों को स्विकृति दी हमने युनिफाइड पैंशन स्किम की गोशना की एक लाग करोड रुपे के अगरिकल्चर इंफ्रा फंड के लिए विस्तार का उसका फैसला हुआ बहतर क्वालिटी के बीजों की हंडेट से अधिक वराइटी जारी की दो लाग करोड रुपे के पी-एम पैकेज की गोशना हुई जिसका सीधा फायदा चार करोड से जादा युवाओं को मिलेगा और सौद इनके भीतर ही देश में ग्यारा लाग गरामिर बैक्ग्राउंड की सामान्य परिवार की ग्यारा लाख नई लगपति दीदी बनी है ये महलाओं के आर्थिक ससक्तिकरण का बहुत बड़ा काम हुआ है साथियों कल मैं महाराच्चा के पालगर में था वहाँ 75,000 करोड रुपिय से अधिक के इन्वेस्मेंट से वाडवन पौड का सिलान्यास किया गया है तीन दिन पहले ही 30,000 करोड रुपिय के इन्वेस्मेंट से 12 नए इंडस्टियल सीटीज के निर्मान को मंजूरी दी गई है 50,000 करोड से अधिक के 8 हाइज स्पीड कोरिडोर स्विकृत किये गई है हमने 30,000 करोड रुपिय से पूरे ठाने और बैंगलूर मेट्रो के विस्तार को भी मंजूरी दी है इसी दौरान लद्दाख में दुनिया की सबसे उची टनेल में से एक के निर्मान का काम शुरू हुआ है सात्यों हमारे लिए इंफ्रास्ट्रक्शर सिरब लंबाई चोड़ाई उचाई बढ़ाने तक सिमित नहीं है हमारे लिए यह भारत के नागरिकों की सुविधा का इज अफ लिविंग का मध्यम है रेल के डिब्बे तो पहले भी बनते थे लेकिन हम बंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेनों को ले करके आए जिसमें स्पीड और कमफट दोनों है आजी मैंने सुवे तीन नई बंदे भारत ट्रेनों को हरी जन्डी दिखाई है रोड भी तो देश में पहले बनते थे पहले भी बनते थे लेकिन हम भारत में आधुनिक एक्सप्रेस वे का जाल बिछा रहे है एरपॉर्ट भी हमारे हाँ पहले से थे लेकिन हम भारत के टियर टू टियर फ्री सिटीज को एर कनेक्टिविटी से जोड रहे हैं हम पी एम गतिशक की नेशनल मस्टर प्लान लेकर आए हैं लक्ष यही है कि देश की सरकारें अलग अलग डिपार्टमेंट साइलोस में काम करने कल्चर से बहार आएं इन सारे प्रयासों से बहुत बड़ी संख्या में एम्प्लोइमेंट जनरेट हो रहा है इसका बहुत बड़ा फाइदा हमारी एकोनोमी को हो रहा है हमारी इंड़स्टी को हो रहा है फ्रेंड इक्कीसवी सदी का ये तीसरा दसक भारत के लिए लिप अब डेकर्ट जैसा है एक कैसे होगा इसका फाइदा किसको होगा कि इसको करने वाले भी हम सभी है और इसका फाइदा भी सभी को होगा पूरे देश को होगा आज जब यहां भारत की एकोनोमी से जुड़े आप सभी स्टेक होल्डर्स है प्रावेट सेक्टर से जुड़े साथ ही है मैं उन पिलर्स की चर्चा ज़रूर करना चाहूंगा जो विक्सीद भारत के निर्मान को गति देने वाले है और यह पिलर्स स्रिप भारत की प्रोस्परिटी के पिलर्स नहीं है यह ग्लोबल प्र प्रोस्परिटी के भी पिलर्स है आज भारत में चारों तरफ हाउसर बढ़ रहे हैं सरकार हर प्रयास को प्रोच्छाइद कर रही हैं और हम बहुत लंबी छलांग लगाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं इसलिए हम एक लॉंग टर्म वीजन पर भी काम कर रहे हैं साथियों भारत को ग्लोबल मैनिफेक्टिन हब बनाना हर भारतिय की एस्पिरेशन से हैं और दुनिया की भारत से एक्सपेक्टेशन भी है आज आप देखिए इसके लिए देश में एक रिवलुशन जैसा चल रहा है आज देश में MSME को जीतना सपोर्ट मिल रहा है उतना पहले कभी नहीं हुआ आज शहरों में plug and play industrial parts बनाई जा रहे हैं economic corridors बनाई जा रहे हैं critical minerals के production को बढ़ावा दिया जा रहा है भारत में PLI schemes ने जो सफलता हासिल की है वो तो अभूदपूर्वा है साथ योग गुलामी के कानखन से पहले भारत की समुरुद्धी का बहुत बड़ा आदार हमारी ज्ञान परंपरा थी हमारा knowledge system था ये विशित भारत का भी एक important pillar है हम में से कौन नहीं चाहेगा कि भारत skill, knowledge, research और innovation का hub बने इसके लिए सरकार industry और academia को partner बना रही है इस साल के budget में भी इस पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है एक लाग करोड रुपय के research fund के पिशे भी हमारी यही सोच है अज देश का प्रयास है कि टॉप विदेशी university के campus भारत में खुले हमारे जो middle class के बच्चे बाहर परड़े में इतना पैसा खर्च करते हैं हम चाहते हैं उनका वो पैसा बचे मैं आपको एक उदाहन दूँगा आज़ाती के बाद के साथ दसक तक भारत में MPPS MD की seats 80,000 के आस्पाद रही और इसलिए ही तो डॉक्टर बनने के लिए हमारे बच्चे विदेश जाने के लिए मजबूर थे पिछले दस साल में देश में हमने MBPS MD की करीब एक लाख नई सीटे और बढ़ाई है आज देश में MBPS MD की एक लाख 80,000 से ज़्यादा सीटे हो गई है और मैंने इस बार अभी 15 अगस को लाल के लिए से एलान किया है अगले पांस साल में भारत में मेडिकल लाइन में 75,000 नई सीटे और जोड़ी जाएगी वो दिन दूर नहीं जब भारत दुनिया में Health and Wellness का बहुत बड़ा एहम सेंटर बनेगा साथियों आज भारत के एक और बड़ी अम्बिशन है यह अम्बिशन देश को ग्लोबल फूड बास्केट बनानी की है दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर कोई न कोई made in इंडिया फूड प्रोड़क्ट हो यह देश का संकल्प है इस संकल्प की सिद्धी के लिए हम कई सारे काम एक साथ कर रहे हैं आज और्गेनिक फार्मिंग नेचरल फार्मिंग पर जोड़ दिया जा रहा है हमारे dairy products हमारे seafood इनकी quality पर जोड है आपने देखा है पिछले साल पूरे विश्व ने international millet year मनाया किस की पहल पर भारत की पहल पर हुआ दुनिया में millet का सबसे बड़ा producer कौन है इंदुस्तान है और यह millet super food है यह प्रकूरती के लिए भी अच्छे हैं प्रग्यति के लिए भी अच्छे हैं मुझे खुशी है कि आज भारत दुनिया के top food branch में जगव बना रहा है साथियो विख्सीद भारत का एक और मजबुत पिलर ग्रीन एनर्जी का सेक्टर होने वाला है अपने G20 में भारत की सफलता देखी है भारत के ग्रीन हैड्रोजन इनिशेटिव को सभी देशों ने सपोर्ट किया भारत ने तय किया है कि 2030 तक 5 मिलियन टर्न ग्रीन हाइड्रोजन पैदा करने की कैपिसिटी डेवलप की जाएगी भारत का लक्ष 2030 तक 500 गीगावाट रिन्यूबल एनर्जी जनरेट करने का है साथियों बीते वर्षों में टेक्नोलोजी ने हमारे ग्रोध को गती दी है अब टेक्नोलोजी के साथ साथ टूरिजम भी भारत की ग्रोध का एक स्ट्रॉंग पीलर बनेगा दुनिया भर के टूरिस के लिए हर सेग्मेंट के टूरिस के लिए भारत टॉप डेशनेशन हो ये प्रयास आज देश कर रहा है आज भारत में आइतिहासिक और सांस्कृतिक केंद्रों को भव्य और दिव्य बनाया जा रहा है हमारे जो बीचीज है चोटे-चोटे आइलेंड्स है उनको डेवलप किया जा रहा है और इस समय तो देश में एक यूनीक अभियान भी चल रहा है देखो अपना देश देखो अपना देश पीपन चौइस इसमें भारत के popular tourism destination की लिस्ट बनाने के लिए voting कर रही है नागरिक vote कर रहा है जिन जगाओं को भारत के लोग top destination मानेंगे उन tourist places को mission बोर्ड में develop किया जायेगा और इससे भी बड़ी संख्या में employment generate होगा चाथियों आज हमारा देश परिवर्तन में सबकी भागिदारी पर जोर दे रहा है G20 की presidency के दोरान हमने अपने African friends को ससकत करने में मदद की हमने Global South की आवाज उठाई अब हम एक ऐसा world order चाहते हैं जो सभी देशों खास कर Global South का inclusive development ensure करे आने वाले समय में Global South के देशों के पास विश्व की सबसे बड़ी संभावना होगी पुरी humanity का एक बड़ा हिस्सा इन देशों में बसता है और भारत विश्व बंधु की भावना से इन देशों की आवाज बन रहा है साथियों आज की दुनिया डाइनेमिक है इसलिए हमारी सरकार की नीतियां और रणनीतियां भी डाइनेमिक है हर जरूरत के हिसाब से हम हर जरूरी कदम उठा रहे हैं हम अपनी पॉलिसी बीते कल के आधार पर नहीं बलकि आने वाले कल को देखते हुए बना रहे हैं हमारा फोकस फ्यूचर पर है हम आने वाले कल की चुनोतियों और अवसरों के लिए देश को आज तैयार कर रहे हैं ग्रीन हाइड्रोजन मिशन हो कौंटम मिशन हो सेमी कंड़क्टर मिशन हो डी पोशन मिशन हो इन पर भारत अभी काम कर रहा है है अभी आपने देखा है सरकार ने स्पेस को बढ़ावा देने के लिए थाउजन करोड के फंड की गोश्णा की है आज का भारत अवस्वरों की धर्ती है हमारा विश्वास है भारत का फ्यूचर इससे कहीं बहतर होने वाला है साथ यह हमने भारत को 2047 तक विख्षीद भारत बनाने का संक्रपलिया है हम जानते हैं आप भी देश की स्यात्रा में बढ़ चड़ करके हिस्सा लेना चाहते हैं हम चाहते हैं भारत में जादा से जादा कंपनियां ग्लोबल ब्रेंड बने हम चाहते हैं भारत दुनिया के हर सेक्टर में लीडर बने हमारा वादा है हम फैसिलिटेट करेंगे आप वादा करिए आप इनोवेट करेंगे हमारा वादा है हम रिफॉर्म करेंगे आप वादा करिए आप पर्फॉर्म करेंगे हमारा वादा है हम स्टेबल पॉलिसी रिजिम देंगे आप वादा करिए आप पॉजिटिव दिस्रप्शन करेंगे हमारा वादा है हम हाई ग्रोध पर ध्यान देंगे आप वादा करिए आप हाई क्वालिटी पर ध्यान देंगे बड़ा सोचिये देश के लिए सफलता की बहुत सी गाथाएं हमें मिलकर के लिखनी है आज का भारत दुनिया में संभावनाओं की सबसे बड़ी धर्ती है आज का भारत वेल्ट क्रियेटर्स का सम्मान करता है एक बजबूत भारत पूरी मानोता का बहुत बड़ा विकास कर सकता है एक सम्रुद्ध भारत पूरे विश्व की सम्रुद्ध का रास्ता बना सकता है हमें इनोवेशन, इंक्लूजन और इंटरनेशनल कोपरेशन के मंत्र याद रखने हैं मैं देश और देश के बहार रहने वाले हर भारतिय से कहूंगा भारत के हर सामर्थ से कहूंगा आईए इस यात्रा में हम सब मिल करके एक साथ चलें आईए भारत को विख्षित बनाएं क्योंकि भारत की समरुद्धी में ही दुनिया की समरुद्धी है और मुझे विश्वात है हम ये लक्ष हासिल कर सकते हैं और इसी विश्वात के साथ मैं आप सब का रुदे से बहुत-बहुत आभार वेक्ते करता हूं धन्यवाद